हेलो दोस्तों नमस्कार हमारे यूट्यूब चैनल नौक पॉइंट में आप सभी का स्वागाज करते हैं दोस्तों आज का हमारे टॉपिक है इंजिनिरिंग मैथमेटिक्स ठीक हैं जो इंपोर्ट टॉपिक में आपको बताऊंगा यह सब इंपोर्ट टॉपिक होके और जो आ इसकारी डिसक्रिफ्चन के लिंग में आप चेक कर सकते हर उनिट का यह सब इंट आपको पीडिएफ मिलेंगे दोस्तों तो आप को हर लिंक मिल जाएगी आपको पीडिएफ की हर उनिट की तो दोस्तों आप अब स्टाट करते हैं इनिट वन से कौन्छें इमपर्टेंट टॉपिक है तो इनिट वन की बात करता है दोस्तों सबसे पहला टॉपिक आता है प्रियोर्ड एक फंक्षन पढ़ लेना अब फंक्षन में दोस्तों दो पाठ आता है अपना एक आता है एक और फंक्षन आता एक एगसाम में आ सकता है यह दोस्तों और यह दोस्तों कॉंप्लेक्स फॉर्म है यह भी पढ़ लेना दोस्तों मैं इसके एक यह पांच के मैंने एक question की PDF भी दी है जो सो M3 के जिसे M3 भी बोलते दोस्तों इसकी मैंने question list दी है आपको जो आप link में भी आप चेक कर सकते हो जो जिसकी मैंने PDF दी है दोस्तों आप आया तो दोस्तों unit 2 की बात तो दोस्तों unit 2 का जो chapter है integral transform यह भी दोस्तों बहुत important है तो इसमें पहले की बात करते है transform concept तो यह page number one में मिल आप पीडियाप चेक कर लेना दोस्तों अब दूसरा आते है fourier integral theorem तीसरा आते है दोस्तों fourier sign and cosine integral यह दोस्तों सबसे important यह topic है यह वाला सबसे दोस्तों important topic है यह पढ़ लेना आप mostly आ जाता है exam में आता में देखा है और इसके दो पार्ट रहते है दोस्तों fourier sign integral का formula रहता है यह fx होता तो दोस्तों क्या होता function होता तो अपन function किसका कर रहे है और वाले की बात कर रहे है तो इसका दोस्तों formula होता function x 2 upon pi 0 से infinity यह जा रही है यह sin w x dw तो dw किसके w के function में हो रहा तो यह dw आ गया है यहाँ अगर x होता तो यह x आ जाता function यह dw के according अपन कर रहे है यह differentiation अब फिर यह दूसरी limit आ जाती है जोस्तों function t sin w t और यह d t तो दोस्तों यह हो गया आपका किसका odd के और sign की यह बात कर, sign e के integral की यह वाला formula आ जाता है आप यह sin की बात कर लिए आप को sign की दोस्तों बात कर लेते हैं तो दोस्तों Cosine की जैसे बात करता है कि for your Cosine integral for fx function is given यह वहां दोस्तों अपने ओर्ट की बात करी थी यह इवन की बात करें तो इसका फोर्मला के दोस्तों होता function 2 upon pi भी 0 से infinity limit cos w x dw 0 से infinity f t cos w t dot dt दोस्तों यह भी बहुत important topic है यह भी आप कर लेने exam में अधिक तरह आता है दोस्तों जो भी दोस्तों आपको अगर doubt हो तो आप comment में लिख सकते हैं दोस्तों पूरा मैंने इसकी pdf solve करके आपको description पर link पर दे दिया आप हर unit का हर question आपको मिलेगा दोस्तों और दोस्तों इसमें पूरी question की pdf भी मैंने दिये important question भी दिये है इसमें अभी दोस्तों यह आ जाता है application of Fourier transform यह भी important question है और याज और डिफरेंशल equation यह भी इतने important नहीं है मगर दोस्तों यह सबसे important है Fourier transform यह आप अच्छे से पढ़ लेना है दोस्तों इसमें तरह benefit नहीं जिसमें इसमें यह वाला आप important है यह दोस्तों सबसे और सबसे आधा question आते है यह अप सबसे ज़्यादर बेसिक से पढ़ना डीप लीजसे दोस्तों इसमें सबसे ज़्यादर कोशन आता आपको कून-कून से सबसे पहले introduction पहलेने किसका लापलेश ट्रांसफोर्म के अब इसमें कून दोस्तों पार्ट है सबसे मेंक चीज है यह assassination आपको आगे भी काम आएगी आपको जो इंटरेंग्स जाब रहेंगे दोस्तों जो भी आपके बैसिक एक्जाम रहेंगे वो आपको हेलब करेगा इंवर्स लाफ्लाश ट्रॉम अब यह प्रिविल में आप यह पढ़ लेने analytic function क्या होता है harmonic conjugate क्या होता है kochi Raman equation क्या होता है kochi theorem for integral formula क्या होता है residue theorem यह सबसे important है यह सबसे topic का है unit 4 का सबसे main topic है दोस्तों इसे आप hebढ़ लेना residue theorem यह most IMP है दोस्तों क्या most IMP residue से इंपोर्टन टोपिक है इन दोनों में यह सबसे इंपोर्टन दोस्तोब पूचिज आते एक्जाम में जो भी डाव्ट तो दोस्तो लिंक में आप कमेंट में लिख सकते हैं और जो मैंने इसके इंट और कभी PDF मेने आपको solve करके दिये link में आप चेक कर सकते दोस्तों और दोस्तों सब्सक्राइब पर देना चैनल को तो आजाते हैं उनिट 5 की बात करते हैं इस दोस्तों उनिट 5 में आते हैं Transcendental equation क्या होती है अब इसमें दोस्तों पढ़ लेते हैं method of bisection, scan method, regular false method and Newton reference method यह दो method है दोस्तों यह उनिट 5 में हर्जम से यह दो method पूछी आएंगे आप इन दोनों को कलें most IMP question है दोस्तों क्या most IMP question है दोस्तों यह regular false method और Newton reference है तो दोस्तों यह सब मेरे चाट-चाट के टॉपिक्स रखें आपकी help के लिए रखें दोस्तों जो भी doubt हो तो आप comment में लिख सकते हैं आपको मैंने पूरी solve PDF करके रखें दोस्तों उनिट 5 तक रखें और दोस्तों अगर आपको वीडियो परसंद आतो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और लाइक कीजिए ठेंक्यों दोस्तों